नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Sumit Bhardwaj Classes में फिर से स्वागत है। आज हम जो PSYCHOLOGY का आप सभी का पेपर आने वाला है, जो वन लाइनर क्वेश्चन है, इसके वन लाइनर क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं, तो आज वन लाइनर क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। तो इसमें लगभग जो कंप्लीट PSYCHOLOGY है सभी के लिए गए हैं, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए वन लाइनर में कि शिक्षा मनोविज्ञान के जनक कौन है। थोर्नडाइक जो है शिक्षा मनोविज्ञान के जनक है। आधुनिक बाल मनोविज्ञान के जनक कौन है? आधुनिक बाल मनोविज्ञान के हैं विलियम जेम्स। बुद्धि परीक्षणों के जन्मदाता बिने। प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के जनक कौन है? विलियम वुंट है। शक्ति मनोविज्ञान का जनक कौन है? वोल्फ है। आत्मसंपर्कता की जो अवधारणा है किसने दी? विलियम जेम्स ने दी। विकासात्मक मनोविज्ञान के जनक कौन है? जीन प्याजे हैं विकासात्मक के। अधिगम मनोविज्ञान के जनक कौन है? एबिंगहॉस अधिगम मनोविज्ञान के जनक है। तो नेक्स्ट देखिए कि भाषाई सापेक्षता प्राकल्पन के प्रतिपादक कौन है? वार्फ है। अग्रिम संगठन प्रतिमान के प्रतिपादक कौन है? डेविड आसुबेल हैं। समूह गतिशीलता संप्रदाय के प्रतिपादक कौन है? कुर्ट लेविन है। और मनोविज्ञान, प्रथम जो मनोविज्ञान की स्थापना है विलियम वुंट ने कहाँ पर की थी? अठारह सौ उनासी में की थी, लिपजिंग जर्मनी में की थी, ठीक है। मनोविज्ञान की उत्पत्ति किस शास्त्र से हुई है? दर्शन शास्त्र से मनोविज्ञान की उत्पत्ति हुई है। मनोविज्ञान की सर्वप्रथम परिभाषा किस दी गई थी? आत्मा का विज्ञान, ठीक है। मनोविज्ञान को आत्मा का मनोविज्ञान मानने वाले कौन कौन थे? अरस्तु थे, सुकरात थे, प्लेटो थे, डेकार्टे थे, ठीक है। मनोविज्ञान को मन और मस्तिष्क का मानने वाले कौन कौन मनोवैज्ञानिक थे? पंपोनोजी हो गए, जॉन लॉक हो गए और रीड हो गए, ठीक है। और मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान मानने वाले कौन थे? चेतना का जेम्स हो गया, वुंट हो गया, टीचनर हो गया और शैली हो गया, टीचनर शैली हो गया। तो ये सभी हमारे चेतना का मानने वाले थे। तो इसी प्रकार नेक्स्ट देखिए कि मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान मानने वाले कौन थे? वाटसन हो गए, मैकडूगल हो गए, स्किनर हो गए, ये व्यवहार का मानने वाले थे। तो मनोविज्ञान के अध्ययन की जो प्राचीनतम विधि है, सबसे प्राचीन विधि कौन सी है? अंतर्दर्शन विधि है। व्यवहारवाद का जनक कौन है? अमेरिकी मनोवैज्ञानिक है वाटसन, ठीक है। जो प्रथम बाल अध्ययन आंदोलन कब हुआ? सबसे जो पहला बाल अध्ययन आंदोलन हुआ अठारह सौ तिरानवे में हुआ। किसने किया? स्टैनले हॉल के द्वारा किया गया, ठीक है। जो मनोविश्लेषणात्मक मनोविज्ञान के जनक है कौन है? सिगमंड फ्रायड है मनोविश्लेषणात्मक के, और कहाँ के? ये ऑस्ट्रेलिया के हैं, ठीक है। और इन्होंने नेक्स्ट देखिए, देखो विश्लेषणात्मक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? कार्ल युंग जो है ये विश्लेषण सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। संरचनावाद संप्रदाय के जनक कौन है? जर्मनी के वुंट और टीचनर हैं, ठीक है। प्रकार्यवाद संप्रदाय के जनक कौन है? न्यूयॉर्क अमेरिका के विलियम जेम्स हैं। और सर्वप्रथम जो बुद्धि लब्धि शब्द का प्रयोग है किसने किया? बुद्धि लब्धि शब्द का प्रयोग पूछा है सबसे पहले किसने किया? स्टर्न ने किया, ठीक है। और बुद्धि लब्धि का जो सूत्र किसने दिया? सबसे पहले टर्मन ने दिया। पेपर में पूछ सकता है। देखो जो शब्द का प्रयोग किया वो तो स्टर्न ने किया, और जो सूत्र दिया वह किसने दिया? टर्मन ने दिया। जन तंत्रीय शिक्षा का जो सबसे बड़ा व्याख्याता वह कौन है? जॉन डीवी है। मन ऊर्जा का मनोविज्ञान का जनक कौन है? मैकडूगल है। ब्रेनस्टॉर्म तकनीकी व रचनात्मक तकनीकी के प्रणेता कौन है? आशु ब्रोन है, ठीक है। और शिक्षा में जो मनोविज्ञान का आंदोलन का सूत्रपात करने वाला श्रेय है किसको जाता है? रूसो को जाता है। बुद्धि मापन का कार्य सर्वप्रथम आरंभ किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? बुद्धि मापन का सबसे पहले बीने के द्वारा किया गया था। पशु मनोविज्ञान का पितामह किसे कहा जाता है? पशु का थोरनडाइक को कहा जाता है। और गेस्टाल्ट्स या फिर समग्रवाद के प्रतिपादक कौन है? वर्दीमर हो गया, कुर्त कोफा हो गया, कोहलर हो गया, ठीक है, ये सभी गेस्टाल्ट के हैं। साचार्यवाद का जो संप्रदाय का प्रतिपादक है कौन है? जॉन लॉक है साचार्यवाद का। प्रेरक या फिर प्रयोजनवादी संप्रदाय के जनक कौन है? ये मैकडूगल हो गए, ठीक है। PSYCHOLOGY शब्द का सर्वप्रथम कब किया गया? 1590 में किया गया। किसके द्वारा? रुडोल्फ गोइकल के द्वारा किया गया PSYCHOLOGY शब्द का। द्वैतवाद का प्रतिपादन किसने किया? डेकार्टे ने किया भाई। मनोविज्ञान का मात्रात्मक मापन संबंधी नियम कौन है? वेबर है, ठीक है। उद्देश्यात्मक व्यवहार के जनक कौन है? टोलमैन है। संकेत संज्ञापन सिद्धांत के जनक कौन है? स्वेट्स हैं। मनोविज्ञान का जनक कौन है? अरस्तु है। और समर्ति का स्नायु के अधिकार है हार्टेल है, ठीक है। और स्नायु प्रवाह की गति का मापन किसने किया? हेल्महोल्ट्ज ने किया, ठीक है। आगे देखिए, स्मृति से संबंधित प्रथम प्रयोगात्मक शोध कार्य प्रकाशित किया गया किसके द्वारा किया गया? एबिंगहॉस के द्वारा किया गया। संवेग के विवेचनात्मक पक्ष पर किसने बल दिया? स्कैटर व सिंगर ने दिया, ठीक है। बौद्धिक उत्तेजना तथा संवेदात्मक क्रिया में संबंध किसने स्थापित किया? फेकनर ने किया। किसमें? बौद्धिक उत्तेजना में और संवेगात्मक क्रिया में, ठीक है।
नेक्स्ट है कि व्यक्तिगत जो भिन्नता का अध्ययन कर सह संबंध विधि का परिचय किसने दिया? फ्रांसीसी गाल्टन ने किया। जो प्रतिभाशाली बालक हैं वह बोलना सीख जाते हैं ग्यारह महीने में। सामान्य बुद्धि बालक कब बोलना सीख जाते हैं? सोलह महीने में। मंदबुद्धि बालक कब बोलना सीख जाते हैं? दो साल में। और शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति कब हुई? उन्नीस सौ में हुई। प्रतिभाशाली बालक पहले बोलना सीखते हैं ग्यारह महीने में, सामान्य वाला सोलह महीने में, मंद बुद्धि वाला दो साल में, ठीक है। और शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति कब हुई? सन उन्नीस सौ में, ठीक है। शिक्षा मनोविज्ञान को स्पष्ट रूप से कब प्राप्त हुआ? 1920 में हुआ। सखायुक्त कार्य योजना के प्रवर्तक हैं कौन है? नॉर्मन ए क्राउडर, ठीक है। चेतन मन का जो कुल भाग है, चेतन मन का कुल भाग कितना होता है? एक बटे दस होता है। इसका मतलब क्या है? दस प्रतिशत। और अचेतन मन का भाग कितना होता है? अचेतन मन का भाई नब्बे प्रतिशत, मतलब कि नौ बटे दस भाग होता है। और जो दमित इच्छाएँ होती हैं यह किसके अंतर्गत होती हैं? जो दमित इच्छाएँ होती हैं यह अचेतन मन के अंतर्गत होती हैं, ठीक है। फिर आता है जो चिल्ड्रन हाउस का निर्माण किया गया, किसके द्वारा किया गया? चिल्ड्रन हाउस का मारिया मॉन्टेसरी के द्वारा किया गया। बुद्धि संरचना मॉडल का निर्माण गिलफोर्ड ने कब किया? उन्नीस सौ सड़सठ में किया। और मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान है कब माना गया? सोलहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान माना गया, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है कि मनोविज्ञान को मन या मस्तिष्क का विज्ञान कब माना गया? सत्रहवीं शताब्दी में माना गया। मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान कब माना गया? उन्नीसवीं शताब्दी में माना गया। और मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान कब माना गया? बीसवीं शताब्दी में माना गया, ठीक है। मस्तिष्क का सत्रहवीं में, ठीक है, चेतना का उन्नीसवीं में और व्यवहार का बीसवीं में। अधिगम के जो मुख्य तीन नियम हैं वह किसने दिए? थोर्नडाइक ने दिए, ठीक है। ईद, ईगो और सुपर ईगो की अवधारणा के जन्मदाता कौन है? सिगमंड फ्रायड है, ठीक है। आत्म संप्रत्यय जो मापन की परिविधि है, मतलब कि जो विभेदक परिविधि का विकास किया किसने किया? आसुगुड ने किया, ठीक है। और मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान को आरंभ करने का श्रेय किसको जाता है? बियर्स को जाता है। किसको जाता है? बियर्स को जाता है। नेक्स्ट देखिए अधिगम के सिद्धांत देखते हैं अब। प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत किसने दिया? थोर्नडाइक ने दिया। अंतर्दृष्टि या सूझ का सिद्धांत किसने दिया? वर्दिमर कोफर और कोहलर ने दिया। अनुकरण द्वारा जो अधिगम का सिद्धांत है हेगर्टी ने दिया। शाब्दिक अधिगम का सिद्धांत किसने दिया? आसुबेल ने दिया। चीन अधिगम का सिद्धांत किसने दिया? टोलमैन ने दिया। और अधिगम सोपान का सिद्धांत किसने दिया? गैंगने ने दिया, ठीक है। और अधिगम का जो सूचना का प्रसाधन सिद्धांत है यह रोजर्स ने दिया। सामाजिक अधिगम का सिद्धांत बंडूरा ने दिया। अधिगम का क्षेत्रीय सिद्धांत कुर्ट लेविन ने दिया। अधिगम का स्थानापन्न सिद्धांत एडविन गुथरी ने दिया। संरचनात्मक का सिद्धांत जे रोम ब्रूनर ने दिया। अधिगम का सूक्ष्म का सिद्धांत कोहलर ने दिया। अधिगम का जो मानवतावादी सिद्धांत है रोजर्स ने दिया, ठीक है। इसके बाद आता है जो क्रमबद्ध व्यवहार का सिद्धांत है उन्नीस सौ पंद्रह में कब किसने दिया? सी एल हेल ने दिया, ठीक है। क्रिया प्रस्तुत अनुबंधन का सिद्धांत 1938 में बी एफ स्किनर ने दिया। अनुकूलित जो अनुक्रिया का सिद्धांत है 1904 में I P Pavlov ने दिया, ठीक है। जो निर्मितवाद का सिद्धांत है यह वाइगोत्स्की ने दिया। सूचना जो पर, प्रक्रियाकरण का सिद्धांत है एटकिंस और शिफरिन ने दिया। अधिगम का जो आवश्यकता अनुक्रम का सिद्धांत है उन्नीस सौ चौवन में मैस्लो ने दिया, ठीक है। इसके बाद आते हैं विकास के सिद्धांत। जो मनोसामाजिक सिद्धांत है यह इरिक्सन ने दिया। परिपक्वता का सिद्धांत गैसेल ने दिया। मनोलैंगिक सिद्धांत फ्रायड ने दिया। संज्ञानात्मक का सिद्धांत जीन पियाजे ने दिया। नैतिक विकास का सिद्धांत कोलबर्ग ने दिया, ठीक है। इसके बाद आता है भाषा विकास का सिद्धांत पावलो और स्किनर ने दिया। भाषा विकास सिद्धांत किसने दिया? चोमेस्की ने दिया। नैतिक विकास के पुनर्बलन का सिद्धांत स्किनर ने दिया और नैतिक विकास का सिद्धांत प्याजे और कोहलर ने दिया, सॉरी कोलबर्ग ने दिया। फिर आता है इसके बाद अधिगम स्थानांतरण के सिद्धांत। सबसे पहला आता है समान तत्वों का सिद्धांत थोरनडाइक ने दिया। फिर आता है औपचारिक मानसिक प्रशिक्षण का सिद्धांत कैट्स ने दिया। फिर आता है मूल्य अभिज्ञान का सिद्धांत रिगर व बेगेल ने दिया। फिर आता है मानसिक शक्ति का सिद्धांत फैकल्टी साइकोलॉजिस्ट ने दिया। फिर आता है सामान्यीकरण का सिद्धांत सी एच जेड ने दिया। फिर इसके बाद आता है जो सामान्य तथा विशिष्ट तत्वों का सिद्धांत है वह स्पीयरमैन ने दिया और जो अव्ययवादी सिद्धांत है वह वर्दिमर, कोफा और कोहलर ने दिया। तो इस प्रकार से जो हमने इसके वन लाइनर क्वेश्चन किए हैं और जल्दी भी हो गए हैं और एक प्रकार से आपका रिपीटिशन भी हो गया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और इसका पार्ट नंबर टू भी आप लेना चाहते हो और भी वीडियो अगर वन लाइनर की डलवाई जाए तो इसलिए आप कमेंट करके बताना पार्ट टू डालें या नहीं डालें। तो थैंक यू स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।